हेलो यूट्यूबर, कैसे हैं आप लोग? एक वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है। पहले आप टॉपिक फाइंड करते हो, स्क्रिप्ट करते हो, वीडियो को शूट करते हो, लास्ट में आप एडिट करके वीडियो को अपलोड कर देते हो, लेकिन व्यूज़ आते हैं पचास और सौ और आप निराश हो जाते हो और लास्ट में आपका जो है वीडियो बनाने का मन बिल्कुल ही नहीं करता। तो इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि क्या आप करें ताकि आपका वीडियो जो है चले और चलता ही जाए। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपने चैनल को SCRIBE कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि मैं हमेशा ऐसी वीडियो बनाया करता हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ youtube के कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स जिसका आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपका वीडियो एक न एक दिन वायरल हो जाएगा और आपका चैनल जो है ग्रो कर जाएगा। तो देखो मेरे भाई, जब भी आप कोई वीडियो youtube पे अपलोड करते हो तो youtube को कैसे पता चलता है कि वीडियो के अंदर क्या कंटेंट है या वीडियो के अंदर आप किस बारे में बता रहे हैं। फर्ज करो कि youtube को ये पता ही ना चले कि आपका वीडियो जो है क्या है, उसके अंदर क्या कंटेंट है, यानी आपके वीडियो को वो शो ही नहीं करेगा क्योंकि उसको पता ही नहीं चलेगा कि भाई वीडियो के अंदर क्या है, और एकदम से आपके वीडियो पे व्यू आना बंद हो जाएंगे। तो देखो वीडियो के अंदर क्या है इसे पता करने के लिए youtube यूज़ करता है मेटा डेटा का, यानी टाइटल, डिस्क्रिप्शन और टैग। इन तीनों को वो सर्च मार के ये पता करता है कि भाई इस वीडियो के अंदर क्या है और इसको हमें किसे दिखाना है। तो आज की इस वीडियो में मैं टैग के बारे में बताने वाला हूँ बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो डेफिनेटली आपको पता चल जाएगा कि वीडियो कैसे रैंक करता है। तो वीडियो को आप स्किप बिल्कुल ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो देखो, जब भी कोई वीडियो रैंक करता है यानी लिस्ट में, सर्च लिस्ट में सबसे ऊपर आता है, तो वो करता है टैग के थ्रू ही। अगर आपने टैग सही से नहीं लगाया तो समझो कि आपका वीडियो बिल्कुल चलेगा ही नहीं, यानी आपने कितना भी अच्छा वीडियो बनाया वो चलेगा ही नहीं, क्योंकि वो रैंक करेगा ही नहीं। हजारों करोड़ों वीडियो के नीचे आपका वीडियो आएगा तो भाई वो चलेगा कैसे, है ना। तो गाइज अब बात आती है कि tag kaise lagaye. तो गाइज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना। तो देखो गाइज, वीडियो का जो सबसे फर्स्ट टैग होता है ना, जब सबसे ऊपर लिखा जाता है ना पहला टैग, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है वीडियो को रैंक कराने में। यानी वहाँ पे वही कीवर्ड डाले जिससे कि आप रैंक कराना चाहते हैं अपने वीडियो को। आप उसमें बिल्कुल ही अलग कोई कीवर्ड ना डालें जैसे कि आपका वीडियो उस रिलेटेड हो ही नहीं। यानी जैसे कि आप अपने चैनल का नाम डाल लेते हैं अपने फर्स्ट कीबोर्ड में, तो ये सबसे बड़ी गलती होती है। आपको सबसे पहले वही कीबोर्ड डालना है जो कि आपका वीडियो है, बिल्कुल perfect. Second, third and fourth जो कीबोर्ड होता है ना वो इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन इसको आप निगलेक्ट नहीं कर सकते। इसको भी आप वही कीवर्ड डालें जिससे कि आप रैंक कराना चाहते हैं। लेकिन ये सबसे जो फर्स्ट कीवर्ड होता है ना उसको आप हमेशा ध्यान रखना, जो मैंने आपको पहले बताया था। उसके बाद जो कीवर्ड आते हैं ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते। लेकिन सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जो है कीवर्ड कितना डालें, यानी कितने टैग को आप डालें। तो एक रिसर्च के हिसाब से ये मालूम चला है कि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा सात या आठ कीवर्ड ही डालें, यानी सात या आठ ही टैग डालें, क्योंकि youtube को इसी टैग के जरिए पता चलता है कि इस वीडियो में क्या है, तो वो वीडियो आपका रैंक करेगा और यूज़र तक जाएगा। लेकिन अगर आप सात आठ से ज़्यादा डाल देते हैं, दस पंद्रह बीस डाल देते हैं और वो रिलेवेंट नहीं होता है बिल्कुल, जब कुछ भी डाल देते हैं, किसी का नाम डाल देते हैं या किसी यूट्यूबर का नाम डाल देते हैं, तो यार youtube कंफ्यूज हो जाता है कि भाई इस वीडियो के अंदर है क्या एक्चुअली। तो गाइस इसे हम एक एग्जांपल से भी समझते हैं। मान लो कि आप एक ब्लॉगर हो और फिटनेस के ऊपर ब्लॉग बनाते हो और आपने कीवर्ड डाला है फिटनेस के फाइव टिप्स, फिटनेस बनाने का तरीका, फिट कैसे रहें, तो आपने जो भी रिलेवेंट कीवर्ड है उसने आपने डाला है अपने वीडियो के अकॉर्डिंगली। तो मान लो कोई यूज़र यूट्यूब पे सर्च मारता है फिटनेस के टिप्स, तो youtube youtube क्या करेगा, आपकी वीडियो पे जाएगा उसके टैग के अंदर देखेगा कि भाई इसका टैग जो है मैच कर रहा है कीवर्ड। जैसे ही वो मैच करेगा youtube क्या करेगा, आपके वीडियो को शो कर देगा और यूज़र को क्लिक करके देख लेगा। लेकिन मान लो कि आपने जो टैग डाला है वो अनरिलेवेंट डाला है, बहुत सारे टैग डाल दिया, जैसे कुछ भी जो भी मन किया आपने डाल दिया, तो यूट्यूब क्या करेगा, सर्च करेगा आपके टैग के अंदर, वो देखेगा भाई इसके अंदर बहुत सारे टैग है, कुछ टैग जो है फिल्मी है, कुछ टैग जो है हीरो के बारे में, कुछ टैग जो है फिटनेस के बारे में, कुछ टैग जो है बॉडी बिल्डिंग के बारे में। तो यूट्यूब थोड़ा कंफ्यूज हो जाएगा और क्या करेगा, आपके वीडियो को शो नहीं करेगा, है ना, और आपका वीडियो चलना बंद हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि आपको टैग जो है, जो सबसे पहला टैग हो और वो उसके बाद चार पांच टैग बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो बहुत ही ध्यान से आपको अपने वीडियो के अकॉर्डिंग ही टैग डालना है। तो देखो गाइस, अब बात आती है कि आप टैग कितने लगाए। तो आपको जो टैग लगाना है वो एक से आठ तक ही टैग को लगाना है, ज़्यादा टैग को आपको नहीं लगाना, क्योंकि आप ज़्यादा जैसे टैग डालेंगे तो आप क्या डालेंगे भाई, आपका जो वीडियो होगा ना उसको आप डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे, यानी बहुत सारे टैगों में। कुछ टैग आपको ऐसे डालना है पाँच से आठ जो आपके वीडियो को अच्छी तरह से डिस्क्राइब करे, बस ये बहुत होता है पाँच से आठ टैग आपके वीडियो को रैंक कराने में। अगर आपने बहुत ज़्यादा टैग डाल दिया ना तो यूट्यूब थोड़ा कंफ्यूज हो ही जाएगा, या आप ध्यान रखना इस बात को, और आपका वीडियो जो है ज़्यादा नहीं चलेगा, थोड़ा दिन चलेगा, उसके बाद जो है वो बूस्ट नहीं होगा आपका वीडियो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यानी बहुत इंपॉर्टेंट, जो आप टैग बनाते हैं ना, तो टैग के अंदर में तीन से ज़्यादा वर्ड आप यूज़ न करें, एक से तीन, ज़्यादा से ज़्यादा आप चार करें, लेकिन इससे ज़्यादा आप वर्ड का यूज़ न करें, आप बहुत लंबा टैग न बनाएं। अगर आप बहुत लंबा टैग बनाते हैं तो यूट्यूब के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा लोड पड़ता है, यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है ना वो थोड़ा ओवरलोड हो जाने के कारण आपके वीडियो पे वो ध्यान नहीं देता है और उसे स्किप करके नीचे आ जाता है। नीचे जैसे आएगा आपका टैग मैचेबल नहीं मिलेगा तो आपका वीडियो बिल्कुल चलेगा ही नहीं। यानी आपको करना क्या है कि जो आपका टैग बनाते हैं ना वो तीन ही वर्ड का होना चाहिए, तीन से चार वर्ड का ही होना चाहिए। जैसे how to boost, या तीन वर्ड हुआ ना तो आपको इस तीन वर्ड के अंदर आपको डिस्क्राइब करना है आपके वीडियो के अंदर क्या है। I hope आपको ये पता चल ही गया होगा कि टैग कितना इंपॉर्टेंट होता है वीडियो को रैंक कराने में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना।